विजय माल्या, ललित मोदी, नीरव मोदी, इन तीनों में दो चीज कॉमन है। पहले तो ये तीनों बहुत बड़े फाइनेंशियल स्कैम करके इंडिया से भागे थे और दूसरा है कि ये स्कैम करके वहां भागे जहां कानून के लंबे हाथ भी नहीं पहुंच पाए। जी हाँ, लंदन। तो आखिर फ्रॉड करने के बाद ये लोग इतनी आसानी से लंदन कैसे चले जाते हैं, कभी सोचा आपने? एक्चुअली आप में से शायद ही कोई जानता होगा कि यूके में सिटीजनशिप लेने का एक दूसरा तरीका भी है, जिसके लिए आपको यूके में दो मिलियन पाउंड्स इन्वेस्ट करने होंगे और उसके बाद तो यूके की गवर्नमेंट आपका बाहें खोल के स्वागत करेगी, जैसे कि इन तीनों के साथ हुआ। और इतने पैसे इन्वेस्ट करने के बाद आपको सीधा वहां पर गोल्डन वीजा ही मिल जाता है। हैरानी की बात तो यह है कि इंडिया और यूके के बीच में 1992 में एक एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी साइन हुई थी, जिसके अकॉर्डिंग इंडिया के पास पूरा राइट्स है उन फ्रॉडस्टर्स और क्रिमिनल को वापस इंडिया लेकर आना जो स्कैम करके इंडिया से यूके भागे थे। बट यार मेरा सवाल सिर्फ इतना है कि अगर यूएस गवर्नमेंट अपने 120 फ्रॉडस्टर्स को वापस यूके से यूएस ला सकती है, तो आखिर इंडिया इन फ्रॉडस्टर्स को वापस क्यों नहीं ला सकती? क्योंकि आज तक इंडिया से टोटल 5500 लोग यूके भागे हैं, बट वापस सिर्फ एक ही आदमी आया है। क्या आपको उसका नाम पता है?